Hey guys, कभी न कभी तो आपके मन में ये तो सवल आया होगा कि Why Wales and Northern Ireland का खुद का एक individual cricket team क्यों नहीं है पतलब अगर आप फुटबोल में देखोगे ना फुटबोल में England का individual team है Scotland का individual team है, Wales का individual team है In fact Northern Ireland का भी ना एक खुद का एक individual team है So guys, आस की वीडियो में हम जानेंगे Why Wales and Northern Ireland में Does not have any cricket team And also जानेंगे क्या possibilities है future में क्या हमें दो नीवो cricket team देखने को मिल सकता है तो सारा जैनकरी ना इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा देखो guys, अगर आपको ये चीज को धंग से समझना है तो ना अभी जो मैं बाते बता रहा हूँ आप इस बाते को रहा धान से सुनो कि UK क्या होता है, Great Britain क्या होता है, Single Countries क्या होता है इस बात को रहा है इस बात को रहा है क्योंकि मैं आपको Trust me बोलता हूँ This is one of the most complicated thing जो आभी मैं आपको बता रहा हूँ So guys, आपने तो ए ट्राम के बारे में सुना होगा British British Isles के बारे मतबको सुना होगा Actually मैं British Isles ना फेले ये पूरा जो आइलेंड है पूरा आइलेंड कोई British Isles कहा जाता था मतलब कि Ireland, UK सभी कुछ को मिला करना British Isles कहा जाता था But 1920s में Ireland and UK की बीच में एक Irish War of Independence होगा था जिसके बाद से जो आइलेंड है ना वो UK से अलग हो गया था और खुछ से एक सेपरेट कंट्री बन गया था जो Republic of Ireland से आज हम जानते हैं तो एक अभी की टाइम में इस रिजन में दो कंट्री है मतलब कि England, Scotland ये कोई कंट्री नहीं है इधर दो कंट्री एक्जिस्ट करता है पहला तो आपकरा Republic of Ireland और दूसरा है UK और UK अंदर चार कंट्री मिलकर United Kingdom में जो फर्स्ट है Scotland, Northern Ireland, Wales and England ये चारो कंट्री को मिलकर ना United Kingdom बनता है और जो टर्म है Gate Britain इसको बहुत बार सुना होगा इनफेक्ट आपको ओलम्पिक में देखने को मिला होगा Gate Britain actually में जो England, Wales, Scotland है वो टीनों कंट्री मिलकर ना ओलम्पिक में एक कंट्री करकर रेप्रेजन करता है मतलब कि ये जो नाम है GB Gate Britain, ये ओलम्पिक के लिए ही न जो UK है वो इस नाम को यूज करते है क्योंकि इस नाम से ही उन्होंने जो ओलम्पिक में रेजिस्टर किया था तो इसलिए वो UK नाम को यूज नहीं करते है इसलिए वो Gate Britain नाम को यूज करते है अगर मैं आपको इसको और भी समझाने जाओ ना तो यह बहुत ही जादा कॉंपिकेटेट आगा मैं ट्रस्ट में बोलता हूँ इस इस वन उफ दा मोस्ट कॉंपिकेटेट थिंग अगर मैं उपर-उपर से क्रिकेट की पॉइंट अब ब्यूस आपको बताऊ ना तो इन ओलम्पिक्स स्कॉटलेंड वेल्स और इंग्लेंड वह तीनों कंट्री मिलकर रेड बिटन रेप्रेजन करता है ओलम्पिक्स में और जो नॉर्दन लाइन ने ना वह एक डिस्पूटेट एरिया है नॉर्दन आइलेंड के लियर्स ओफ वह एठलेट्स ओडेड वह और से है इंटिविड की साथ रेप्रेजन किया था मतलब उनकी पास ओफ नॉर्दन आइलेंड के जो प्लियर्स और उन सथ है न कंट्री की साथ खिल सकता đầu न यह एख्चुली एक कंट्री है जैसे हिंडिया एक कंट्री है ना थे उक उक्टशुली एक कंट्री एक अड है एक कंट्री बिलकार इक कंट्री होता है और आग में बात करें अगर एक कंट्री तो Why फूटबॉल एफर रगभी में उनकी सेपरेट सेपरेट टीम क्यों है देखो इसका अंसर बहुत ही कॉम्प्रिकेट है मैं सीधा वर सबको बताऊ न आज की टैम में जो एक्जिस्टिंग जो पॉबलर स्पोर्स को देखते हो जैसे की फूटबॉल जैसे की क्रिकेट जैसे की होकी उन सारे स्पोर्स कोई न पिडिशयर नहीं वानायाता था मतलब कि पीडिशयर में इस स्पोर्स को मनाया था तो इसके वजह से कुछ तो मतलब आपको लूप होल देखने को मिलता है औन जो इंग्लें की क्रिकेट बोर्ड है Beyond Kreath Chamber बोड है वो ICC से पहले एक्जिस्ट करता था तो इसलिए ना उनकी सेपरेट सेपरेट टीम से और ओविसलिए जो कंट्री मतलब किस गेम को बनाया है उनके बास तो कुछ है जमेनी तो ज़रूर होगा सब समझ चुके होगा शायद इस बात को but back to हम फूटबाल में देखते हैं कि Northern Islands Wales के एक सेपरेट टीम है बाट क्रिकेट में ऐसा क्यों नहीं है देखो आज की टाइम में जो Modern England है Modern England की जो टीम है वो Only England की टीम नहीं है वो एक्चुली में उनकी जो बोर्ड है वो England ने न वेल्स की रिकेट बोर्ड है बाट एक टाइम में न स्कॉट्लैंड, इंग्लेंड, वेल्स वो टीनों कंट्री मिलकर एक रिकेट बोर्ड हुआ करता था बाट स्कॉट्लैंड को न क्या से अलग सा मेंबर्शिप मिला है ICC का देखो स्कॉट्लैंड को यह से ही नहीं मिला मेंबर्शिप उसके लिए भी उनको apply करना परा एन ICC के जो criteria है उनको fulfill करना परा then उनको जाकर ICC का membership मिला है तो क्या है ICC का criteria ये membership कर जो document है मुझे ICC की website में मिला है अगर आप इसको पढ़ना चाहते हो ना तो नीचे description box में link है जाके पर सकते हो आप अगर मैं आपको easy way सो समझाओ ना चो criteria में लिखा है कि किसी भी country को आप फिर जो disputed areas है अगर उन सारी countries को उन सारी disputed areas को ICC के membership चाहिए ना तो उनको कुछ criteria को fulfill करना परता है जैसे कि have the appropriate status, structure and recognition होने चाहिए इस board की उपर तब जाके country of a disputed areas को न ICC के दारा membership दिया जाता है इट मेंज दर जो unrecognized country है जैसे कि अपको कोशोब हो है western सारा है northern cipras वो भी ICC का membership ले सकते है अगर वो apply करे तो तो बहुत ज़दा हाई chance है कि उनको भी ICC का membership status मिल जाएगा वो की जो काईटीरिया है अबो बहुत ही बतलब की easy है so now हम बात करेंगे why Wales and Northern Ireland की separate team क्यों नहीं है first बात करते Wales की Wales है अभी तक England cricket board की part अभी तक है अगर वो भी ना separate teams की status लेना चाहते है तो ना उनको भी Scotland की तारा easily ICC का status मिल जाएगा और दूसी और जो Northern Ireland है Northern Ireland की जो team है वो पार्ट है Ireland cricket board का means Northern Ireland and Republic of Ireland मिलकर एक Ireland board रेप्रेजन करता है cricket में और इसलिए जो आपको Ireland cricket की जो flag है national flag है वो Ireland की flag आपको देखने को नहीं मिलता है वो उनकी cricket board के जो flag है उसको यूस करते है क्योंकि वो दूनों countries मिलकर एक cricket board बनता है अगर किसी Northern Ireland की player ना अगर वो England को रेप्रेजन करना चाता है तो वो भी कर सकता है क्योंकि Northern Ireland की जो player और फिर एतलेर से वो UK या फिर Ireland को दूनों में से किसी एक को रेप्रेजन कर सकता है तो बात तो गुमफिर कर रही आता है कि या हमें future में Wales and Northern Ireland की separate teams देखनों को मिल सकते है तो आज की scenario को अगर देखे ना तो maybe it's probably not वोकि Wales में क्रिकेट एक popular sport नहीं है और हमने अभी तक भी जो England की team में है England में टीम में अभी तक भी एक notable Wales cricket player अभी तक भी आमें देखनों को नहीं मिला है और जो popularity है ना Wales में क्रिकेट की वो football and rugby से बहुत ही कम है और और एक बाग अगर Wales NICC का separate membership अभी की टाइम में ले लिया ना तो English cricket से ना जो उनकी लीन देने Wales cricket में वो सारे कुछ तूट जाएगा और जो Wales cricket है ना वो सफर करने लगेगा स्टार्टिंग की डेस में अपको मैं एक्जम्पेल देगे समझातों जैसे कि कार्दिव जो एक stadium है जो Wales में है वो England उस stadium को एसस के लिए और इंटरनेशनल मैसस के लिए रिगोलरली वेसस में यूज करता है वो जो money है वो split होता है England and Wales cricket board में अगर Wales cricket board सेपरेट हो जाए England से जो revenue है वो revenue भी Wales cricket board को नहीं मिलेगा तो यह भी एक और factor है जिसके बज़े से Wales cricket board अभी के टाइम में भी ना एक सेपरेट cricket board की मांग नहीं किया है और आज की टाइम में ना जो वेल्स में जो cricket है वो इतना ज्यादा भी नहीं होता domestic level पर बट इसके वावजुद भी अगर आज की टाइम में Wales cricket team exist करे ना तो वो शियूरली वो बो इसली लाइक बांगलादेश, इंबभवी, आर्लेंड, स्कॉट्लेंड को इसली challenge कर सकता है and also Wales cricket team separate होने के बाद also एक probability है कि open the doors for a Euro cup in England, Wales, Scotland, Ireland, Northern Ireland and Netherlands can take a part yes also Euro cup की possibilities भी बड़ा सकता है and दूसरी और बात करें Northern Ireland की तो देखो Northern Ireland की जो प्लेयर से वो आज की टाइम आईलेंड को represent करता है and Northern Ireland की बात करें तो उन्होंने एक ही टाइम मतलब कि पूरी history में एक ही टाइम एक single country करके participant किया था जो था 1998 Commonwealth Games में वो एक single country करके participant किया था जिस टाइम में उन्होंने न Commonwealth Games ने बांगलादेश जैसे टीम को भी हराया था and hope तो करता है कि आने वाले future में हमें और भी दो टीम देखने को मिले and अगर मेरी prediction की बात करें तो अभी की टाइम में हमें वेल्स सेफर नॉर्देन आइललेंड से कोई भी cricket टीम देखने को ने ही मिलेगा वेल्स में कोई नहीं मिलेगा आपको तो मैंने बता दिया हूँ and वेल्स को अगर future में एक टीम अलग सा separate टीम बनना है न first उनको एक best cricket टीम बनना परेगा उनकी जो players है वो England की टीम में आना परेगा तब जाकर वेल्स की chances है कि वो भी एक separate टीम बने and दुसरिया Northern Ireland की बात करें न तो obviously Northern Ireland थोरा से confused एरिया है क्योंकि जो athletes है वो इधर UK को रेप्रेजन करते है इधर आयलेंड को रेप्रेजन करते है तो वो भी एक complicated things है उनकी players के लिए तो क्या है आपका सोचने इस वीडियो से तो ज़रूर नीचे comment पर बताना and obviously अभी की टाइम में थोरा अभी जीओ तो इसलिए वीडियो थोरा लेटले आएगा तो इसके लिए फिर से sorry तो please आपनी जो ओपिनियान है नीचे comment पर ज़रूर बताना have a great day guys thank you